Jai Hind, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sainik Samachar में।
नमस्कार साथियों, काफ़ी Defence Pensioners की ओर से मेरे पास एक कॉमन कमेंट आ रहा है कि मेरी जनवरी मंथ की पेंशन बैंक या इस पर से क्रेडिट नहीं हुई है। और कुछ एक पेंशनर्स के कमेंट आ रहे हैं कि मेरी नवंबर और दिसंबर मंथ की पेंशन तो इस पर से आई थी, लेकिन जनवरी की पेंशन नहीं आई है। इस वीडियो में आपको सभी पॉसिबल कारण बताऊंगा जो आपके काफ़ी हद तक मदद करेंगे। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि साथियों, यदि चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब हम सबसे पहले उन पेंशनर्स की बात करेंगे जिनकी पेंशन दिसंबर 2021 तक बैंक से आई थी, लेकिन जनवरी की पेंशन अभी तक उनके खाते में क्रेडिट नहीं हुई है। इसका मेन रीज़न है कि आपका बैंक से इस वर्ष में माइग्रेशन। जिन जिन पेंशनर्स की पेंशन नहीं आई है, साथ ही इस पर से माइग्रेशन का मैसेज भी नहीं आया है, वह सभी पीसीडीए की वेबसाइट से बैंक से SPARSH में माइग्रेशन का स्टेटस चेक करें। इस दौरान यदि आपको SPARSH का पीपीओ नंबर मिल जाता है तो इसका मतलब है आपका SPARSH में माइग्रेशन हो गया है। अब आप SPARSH की वेबसाइट पर जाकर लॉगिन सेक्शन में फॉरगॉट पासवर्ड करके अपना यूजर नेम एंटर करें। SPARSH के पीपीओ के पीछे जीरो वन डिजिट लगाने से सर्विस पेंशनर्स का SPARSH यूजर नेम बन जाएगा। वह SPARSH के पीपीओ नंबर के पीछे जीरो थ्री डिजिट लगाने से फैमिली पेंशनर्स का SPARSH यूजर नेम बन जाएगा। जब आप फॉरगॉट पासवर्ड करेंगे तो आप द्वारा यूजर नेम डालने के बाद सेंड ओटीपी का बटन दिखाई देगा। साथियों, इस समय यदि वहां पर सेंड ओटीपी क्लिक करने पर आपको मोबाइल नंबर का लास्ट फोर डिजिट दिखाई देता है, इसका मतलब आपका पासवर्ड आ जाएगा। नहीं तो आपको रेड कलर में एक मैसेज दिखाई देगा कि your mobile number not registered. Jin Jin pensioners का मोबाइल नंबर नॉट रजिस्टर्ड करके रेड कलर में मैसेज दिखाई देगा तो आपकी आगे की कार्रवाई यह रहेगी कि मोबाइल नंबर अपडेट करवाने के लिए रिकॉर्ड ऑफिस को एक एप्लीकेशन सेंड करना है। अब हम सेकंड क्वेरी पे बात करेंगे। यह क्वेरी यह है कि इस पर से यूजर नेम व पासवर्ड अक्टूबर या नवंबर महीने में आ गया था, SPARSH में लॉगिन भी कर लिया, इसके साथ नवंबर व दिसंबर की पेंशन भी इस पर से आई थी, लेकिन जनवरी की पेंशन अभी तक नहीं आई है। साथियों, इसका मेन कारण यह है कि SPARSH में माइग्रेशन के बाद एक पेंशनर्स को दोबारा से अपना लाइफ सर्टिफिकेट SPARSH पीपीओ के साथ सबमिट करना पड़ता है। यदि आपने बैंक में पहले अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा किया हुआ है अक्टूबर नवंबर कभी कौन सी कोई से भी महीने के दौरान, फिर भी SPARSH में माइग्रेशन के बाद आपको अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवाना जरूरी है।
और यह समय माइग्रेशन से दो महीने तक का होता है। इसलिए अपने लाइफ सर्टिफिकेट का स्टेटस चेक करें और स्पर्श के साथ सबमिट नहीं किया है तो उसे जल्दी से जल्दी सबमिट कर दें। साथियों, वैसे तो गवर्नमेंट ने लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करने की तारीख 28 फरवरी 2022 तक बढ़ा रखी है, लेकिन संभावना है कि इस पर सिस्टम की कंडीशंस के अनुसार आपको लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करने की आवश्यकता है। फाइनली कई जगह पर ऐसा भी देखा जा रहा है कि कई पेंशनर्स के साथ ये हुआ है कि जैसे कि अक्टूबर तक पेंशन आई, नवंबर की ना तो बैंक से आई और ना ही स्पर्श से आई, लेकिन दिसंबर से स्पर्श से पेंशन आना स्टार्ट हो गई। इस स्थिति में पहले आप बैंक से संपर्क करें, क्योंकि उस पर्टिकुलर महीने में बैंक ने सोचा कि स्पर्श पेंशन देगा और स्पर्श सोच रहा है कि बैंक ने पेंशन दे दी होगी। जिस महीने में आपका माइग्रेशन चल रहा था उस समय ये असमंजस की स्थिति पैदा हो सकती है। अब आप बैंक में जाएं, अपनी समस्या बताएं। यदि बैंक बोलता है कि आपकी पेंशन हम नहीं देंगे, स्पर्श से ही मिलेगी क्योंकि आपका पेंशन का पूरा डाटा स्पर्श में माइग्रेट हो चुका है, हम पेंशन नवंबर मंथ की पेंशन नहीं देंगे, ये आपको बैंक वाला यदि बता देते हैं तो इस दौरान आप बैंक से लिखित में यानी रिटर्न में स्टेटमेंट ले लें कि बैंक ने नवंबर मंथ की पेंशन आपको नहीं दी है और आगे भी आपको वो नवंबर मंथ की पेंशन क्रेडिट नहीं करेंगे। इसके बाद आप पीसीडीए को लेटर या मेल द्वारा इन्फॉर्म करें, वे साथ में बैंक से लिखा हुआ सर्टिफिकेट तथा आपके बैंक खाते की अपडेटेड स्टेटमेंट लगाएं। उस स्टेटमेंट में ये दिखाई देगा कि आपको नवंबर मंथ की पेंशन नहीं आई है। साथियों, मैंने ये नवंबर मंथ का एक एग्जाम्पल लिया है, ऐसे किसी का दिसंबर का हो सकता है, किसी का जनवरी का हो सकता है। तो जिस जिसको इस प्रकार की समस्या है तो उनको ये कार्रवाई करने की ज़रूरत है। अब आप मेल या लेटर लिखोगे तो पीसीडीए उस पर उचित कार्रवाई करेगा। अब क्वेश्चन रहे, ये रहेगा कि हम तो लेटर तो बहुत लिख लेते हैं लेकिन कार्रवाई कोई करता नहीं है। तो साथियों, इसका कोई उपाय नहीं है। यदि पेंशन आपकी नहीं आती है, पीसीडीए को आपने लेटर लिखा है तो एक महीना वेट करिए और उसके बाद में आप सेकंड स्टेप उठाइए, आप आरटीआई डालिए, आप ऑनलाइन ग्रीवेंस डालिए, आप सीपी ग्राम पे डालिए, आप मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में डालिए। पेंशन चाहिए तो इतना तो करना पड़ेगा साथियों। अब आपको एक बात और बता देता हूँ कि यदि आपको माइग्रेशन का स्टेटस चेक करना है, फॉरवर्ड पासवर्ड से पासवर्ड बनाने व मोबाइल नंबर अपडेट करने का तरीका जानना है तो आप इस चैनल पर विजिट करें। आपको सभी क्यूरीज के लिए लाइव डेमो के साथ वीडियो व एप्लीकेशन का फॉर्मेट भी मिलेगा।
इसके साथ ही आपको बताता हूं कि सैनिक समाचार ने एक स्पर्श यूजर हैंडबुक लॉन्च की है, जिसमें आपको स्पर्श से related A to Z information व गाइडलाइन मिलेगी। उस हैंडबुक के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप आपको क्या करना है, उसके साथ में आपको वीडियो के थ्रू लाइव डेमो और वहाँ पे कंटेंट लिखे हुए मिलेंगे कि आपको जो भी पॉसिबल कार्रवाई है, यदि आपको एरर आ रहा है, mobile number, email ID update नहीं है, इनवैलिड यूजर नेम पासवर्ड आ रहा है, तो हर प्रकार की कार्रवाई का आपको लाइव डेमो वीडियो के थ्रू वहाँ पे आपको मिलेगा। उसे भी आप इस चैनल पर अवेलेबल वीडियो में देखकर, समझकर, डाउनलोड करके अपने मोबाइल में सेव करके रख सकते हैं। तो साथियों, ये थी जानकारी। आशा करता हूँ आपको इससे बहुत मदद मिलेगी। धन्यवाद, नमस्कार।
इस वीडियो में इतना ही साथियों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। कृपया वीडियो को लाइक व शेयर करें तथा चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके Bell Icon प्रेस करना ना भूलें। सैनिक समाचार चैनल के साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।